Hello everyone, NK education channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सी टेट को लेकर बड़ा अपडेट आ रहा है, जिसमें सी टेट का अब तक सीबीएसई द्वारा कंडक्ट कराया जाता था, लेकिन इस साल से बताया जा रहा है कि एनटीए द्वारा इसे कंडक्ट कराया जाएगा। साथ ही में सबसे बड़ा अपडेट यह है कि पहले ये वन टू फाइव और six to eight C TET या टेट जो राज्य का होता था एस टेट लिया जाता था, लेकिन अब टेट बारहवीं कक्षा तक लिया जाएगा। ऐसा अभी अब अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि अब बारहवीं कक्षा तक पढ़ाने के लिए टीईटी जरूरी। एनईपी 2020 के तहत नियमों में बदलाव, सी टेट की तरह उम्र भर मान्यता का भी सुझाव। अब बारहवीं कक्षा तक पढ़ाने के लिए शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी जरूरी होगी। अभी तक राज्यों और केंद्र सरकार के स्कूलों में पहली से आठवीं कक्षा तक का शिक्षक बनने के लिए टीईटी जरूरी होता था। राष्ट्रीय शिक्षा नीति एनईपी 2020 के तहत टीईटी को नौवीं से बारहवीं कक्षा तक लागू किया जाएगा। खास बात यह है कि सीटेट केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा की तर्ज पर टीईटी को भी उम्र भर करने के लिए मान्य करने की योजना है। इसका अर्थ है कि यदि कोई उम्मीदवार एक बार टीईटी पास कर लेता है तो वह उम्र भर मान्य रहेगा। एनसीटीई के वरिष्ठ अधिकारी के अनुसार केंद्र सरकार के स्कूलों के लिए सीटेट और राज्यों के स्कूलों के लिए राज्य शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी एसटीईटी आवश्यक अर्हता होती है। सामान्य रूप से इसे टीईटी बोला जाता है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत स्कूली शिक्षा संरचना को चार चरणों यानी फाउंडेशनल, प्रिपेरेटरी, मिडिल, सेकेंडरी में विभाजित किया गया है, जिसको हम five plus three plus three plus four में विभाजित करते हैं। इसी के तहत शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार के मकसद से शिक्षक पात्रता परीक्षा का विस्तार किया जा रहा है, ताकि बारहवीं कक्षा तक छात्रों को गुणवत्ता युक्त शिक्षा मिल सके। अब टेट के रिगार्डिंग तीन चीज़ें सामने आई हैं जिनमें बदलाव हुआ है। एक बदलाव हुआ है कि एन ई पी 2020 के तहत जो कक्षा अब एक से लेके बारहवीं तक टेट अनिवार्य किया जाएगा। पहले वन टू फाइव के लिए पेपर वन होता है और सिक्स टू एट के लिए पेपर टू। इसी तरीके से अब तीसरा पेपर यानी कि टेट जो चलाया जाएगा, जिसमें नाइन से बारहवीं कक्षा तक के लिए उसे कंडक्ट कराया जाएगा। दूसरा ये है कि अब सीबीएसई ना करा के एनटीए द्वारा इसे कंडक्ट कराया जाएगा। और तीसरा बड़ा बिग अपडेट यही है कि इसको लाइफ टाइम किया जाएगा। अब तक केवल सी टेट लाइफ टाइम था, ना कि राज्य का कोई भी टेट। यानी कि जैसे कि अगर आप हरियाणा से बिलोंग करते हैं, उत्तर प्रदेश से, बिहार से, छत्तीसगढ़ से, किसी भी राज्य से आप बिलोंग करते हैं, तो जो राज्य वाला था एस टेट जिसे बोलते हैं, वो लाइफ टाइम नहीं था। लेकिन अगर आप अपने राज्य का टेट क्लियर कर लेते हैं तो अब वह लाइफ टाइम होगा। एक बार टेट क्लियर किया, बाकी सब आपका दोबारा टेट देने की आपको अनिवार्यता नहीं होगी। लेकिन साथ पर यह भी बहुत ज़रूरी है कि अब हमारे सभी स्टूडेंट्स हैं, मोस्टली सभी इतने, उनके पास सर्टिफिकेट की कमी नहीं है, उनके पास इतने सर्टिफिकेट है कि उन्होंने सभी टेट क्लियर किए हुए हैं। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि वार्षिक कैलेंडर, जिसमें कि भर्ती, शिक्षक भर्ती का वार्षिक कैलेंडर जारी हो, जिसमें हर वर्ष भर्ती भी की जाए, ना कि केवल टीईटी लिया जाए। फ़िलहाल मेन तीन जो परिवर्तन हुए हैं वो हमने आपके साथ साझा किए। नेक्स्ट अपडेट के साथ बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपसे रिलेटेड अपडेट आपको मिलता रहे। Thank you and thanks for watching.